नमस्कार सभी को, जय हिंद जय भारत। कैसे हो आप सभी? तो फ्रेंड्स, आज की हमारे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो आपका पेपर हुआ था ALM का, assistant lineman का। इस भर्ती का कैटेगरी नंबर था आपका 21, टोटल पोस्ट थी आपकी 1307। तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है भाई जो ALM भर्ती का पेपर है वो 14 नवंबर को हुआ था। और देखिए भाई, जब भी आप कोई फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपके सामने कुछ कंडीशन होती हैं, कुछ क्वालिफिकेशन मांगी जाती हैं, उसी के आधार पर आप जो भी पेपर फॉर्म को अप्लाई करते हैं। तो जब आपने ये फॉर्म भरे तो इस फॉर्म में भी आपके सामने वही कुछ क्वालिफिकेशन थी जो मांगी गई थी, लेकिन इसके बावजूद भी आपके साथ इस भर्ती में क्या हुआ कि कुछ ऐसे स्टूडेंट थे जिनके पास में वो क्वालिफिकेशन नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने फॉर्म अप्लाई किए और एग्ज़ाम देने एग्ज़ाम सेंटर भी पहुँचे। तो चलिए देख लेते हैं भाई पूरा मुद्दा क्या है। तो सबसे पहले भाई यहाँ पे आप देखिए जो टोटल पोस्ट है वो कैटेगरी वाइज आप यहाँ पोस्ट भी देख सकते हैं। जैसे जनरल में पाँच सौ चौंसठ, एस सी में दो सौ इकसठ, बी सी ए में दो सौ नौ, बी सी बी में एक सौ तिरालीस और ई डब्ल्यू एस में एक सौ तीस पोस्ट थी। तो इस प्रकार ये आपकी भर्ती थी। और यहाँ पे जो एज थी भाई वो एज आपकी मांगी गई थी 18 से 42 साल के जो स्टूडेंट है वो इसको अप्लाई कर सकते थे। लेकिन आगे जो क्वालिफिकेशन थी भाई वो खुद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता था। तो देखिए, matric with two years ITI in electrician wireman trade, यानी कि वही बच्चा इसको अप्लाई कर सकता था जो दो साल से आईटीआई और इलेक्ट्रीशियन वायरमैन से ट्रेड से क्वालिफाई है, और having two years vocational course या फिर उसके पास में हैविंग टू दो साल का वोकेशनल कोर्स है तो वो अप्लाई कर सकता था। नेक्स्ट कंडीशन इसमें क्या दे रखी थी कि देखिए जो आपका एक्ट है 1961, इसके तहत 60% नंबर होने चाहिए जनरल कैटेगरी में और वही 55% नंबर होने चाहिए एससी कैटेगरी के अंदर। तो ये इसमें कंडीशन थी आपके फॉर्म अप्लाई करने के लिए। लेकिन आपके साथ हुआ क्या, जब बच्चे पेपर देने के लिए एग्ज़ाम सेंटर गए तो उन्हें पता चला कि एग्ज़ाम सेंटर पर 30% से लेकर 40% ऐसे बच्चे पहुँचे हुए हैं जिनके पास में बी टेक या फिर एम टेक है। तो बी टेक वाले और एम टेक वाले बच्चे पेपर देने के लिए गए, जबकि इस पेपर के अंदर ये बच्चे मांग ही नहीं रखे थे, ऐसी क्वालिफिकेशन इसमें दे ही नहीं रखी। ये आपके सामने खुद भाई प्रूफ है। खुद यहाँ पे देखिए ऑफिशियल ये नोटिस है, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि केवल वही बच्चे हैं जो यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, उनकी क्वालिफिकेशन यहाँ पे दे रखी है। यहाँ पे एम को एम टेक का और बी टेक का तो कोई भी यहाँ पे डिप्लोमा नहीं दे रखा था, डिप्लोमे वाले तो यहाँ पे मांग ही नहीं रखे थे। तो अब बच्चों का ये कहना है कि जो बी टेक वाले और जो एम टेक वाले बच्चे हैं वो इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल नहीं थे, यानी उनके पेपर भाई रद्द होने चाहिए, उनको बाहर कर दिया जाए।
ऐसा क्यों किया जाए? क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो वही क्या होगा, कहाँ पे तो आईटीआई वाले और कहाँ पे बीटेक और एमटेक वाले, तो जितनी भी आपकी वही पोस्ट है वो सारी तो फिर बीटेक और एमटेक वाले ले जाएंगे। डीवी के लिए नाम आएगा तो वो इनका आएगा, जॉब लगेगी तो जॉब इनकी लगेगी, आप तो ये रह जाओगे। तो भाई बिल्कुल सही बात है, आपकी भर्ती है वो सही तरीके से होनी चाहिए, तो अपनी मांग उठाओ, आगे बढ़ो। तो यही इन्फॉर्मेशन थी आज की हमारे इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, आगे शेयर जरूर करें। तो आज की हमारे इस वीडियो में इतना ही। Thank you.